तो चलिए दोस्त, आज के सेशन स्टार्ट करते हैं और आज एक नया सब्जेक्ट लेकर आए हैं, hindi vyakaran। आज hindi vyakaran में आपको मुख्य इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताते जाएंगे जो एग्जाम के समय आपको बहुत हेल्प करेगा। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए बिना लेट के हुए हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, साकार का vilom shabd क्या होता है? साकार का vilom shabd, साकार का विलोम होता है निराकार। क्या होता है? निराकार। चलिए आगे बताते हैं आपको। धरती, धरती का vilom shabd क्या होता है? धरती का होता है आकाश। क्लियर, धरती का आकाश होता है। आय, आय, आय शब्द का विलोम क्या होगा? आय का होता है व्यय, खर्च। क्लियर। अब देखिए गुण, गुण का vilom shabd होता है दोष। और भी बताते हैं, देखते चलिए। चलिए अब देखिए अपमान, अपमान शब्द का विलोम होता है सम्मान। क्लियर। इसमें आपको मुख्य इंपॉर्टेंट बताएंगे जो एग्जाम के समय आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्लास इंटर के लिए और क्लास टेंथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए आगे बताते हैं आकाश, आकाश शब्द का विलोम होता है पताल। क्लियर। खारा, खारा शब्द का विलोम होता है खोटा। और बताते हैं, देखिए संध्या, संध्या का विलोम होता है प्रातः, प्रातः। अंबर, अंबर का विपरीतार्थक शब्द क्या होता है? अंबर का होता है अवनी, अवनी। नाया, नाया का विलोम होता है पुराना। जन्म का विलोम क्या होता है? जन्म का होता है मृत्यु। ओके। अधम, अधम का vilom shabd होता है उत्तम। और बताते हैं, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए। देखिए पुरुष, पुरुष का vilom shabd होता है स्त्री। पुरुष माने मर्द, स्त्री माने औरत। उसके बाद अनुराग, अनुराग का विलोम होता है विराग। उसके बाद होता है तलवार, तलवार शब्द का विलोम क्या होता है? देखिए तलवार का बता रहे हैं, तलवार का हो जाता है सायक, सायक होता है, दिखाई दे रहा है सायक। यहाँ देखिए एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, सायक। चलिए और कुछ बताते हैं, और भी देखिए, ध्यान दीजिए। आशा, आशा का विलोम होता है निराशा। क्लियर, समझ में आ रहा है ना? चलिए और बताते हैं। बाढ़, बाढ़ का विपरीतार्थक शब्द होता है सूखा, सुखाड़ जिसको बोलते हैं आप। श्रोता, श्रोता माने सुनने वाला, इसका विलोम होता है वक्ता। आदान, आदान का होता है प्रदान। क्लियर। आ, आगे देखिए, ईमानदार, ईमानदार का होता है बेईमान। ऊंच, ऊंच शब्द का विलोम होता है नीच, समझे। चलिए कठोर, एक और बता दें, कठोर शब्द का विलोम होता है कोमल, कोमल माने मुलायम, सॉफ्ट। तो चलिए बहुत मजा है ना, आज हम आपको सिखाएं vilom shabd और विपरीतार्थक शब्द। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हम लेकर आएंगे अलग-अलग सब्जेक्ट के, जो आपके एग्ज़ाम में बहुत काम देगा। एग्ज़ाम के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है ये सब क्वेश्चन एग्ज़ाम के लिए, जो कि टेंथ क्लास हो, ट्वेल्थ क्लास हो, इस सब के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो चलिए आज के सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं और फिर एक नए सेशन में नए सब्जेक्ट के साथ आते हैं जो कि आपके लिए कारगर हो। तो इजाज़त दीजिए, जय हिंद, जय भारत।